हाय फ्रेंड्स, मैं हूं कल्पना और आप देख रहे हैं Boldsky. आज मैं आपको बहुत ही ज़्यादा पसीना जिन लोगों को आता है, फेस पे बहुत ज़्यादा दाग धब्बे हो जाते हैं और dark circles हो जाते हैं, उसके लिए एक फेस मास्क बनाकर दिखा रही हूँ। तो आइए देखते हैं। इसको बनाने के लिए चाहिए हमें मकई का आटा। ये मकई का आटा है, ये ना तो आ, मैदा नहीं है, आप देख सकते हैं ये बहुत हल्का होता है। और उसके बाद हमको चाहिए एक घिसा हुआ खीरा। इसको हमने अच्छे से घिस लिया है। इसके बाद हम इसको निचोड़ के इसमें से सारा पानी निकालेंगे। इस तरीके से हम खीरे का सारा पानी निकालेंगे और इसको अलग से कंटेनर में निकाल लेंगे। अब इसके बाद हम एक चम्मच मकई का आटा लेंगे। जो चीज़ हम लोग खाते हैं वो चीज़ हम अपने फेस पर भी यूज़ कर सकते हैं। वो हमारे फेस को बहुत अच्छे से ग्लो देती है, बहुत अच्छे से साफ़ करती है। अब इसको अच्छे से हम पहले मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद इसको हम माइक्रोवेव में थर्टी सेकेंड तक रखेंगे और फिर इसको देखेंगे। आप देख सकते हैं ये एक पेस्ट जेल फॉर्म में तैयार हो गया है। अब हम इसको अपने फेस पर अप्लाई करेंगे। इस पैक को लगाने से पहले आप पाँच से सात मिनट तक ठंडा होने देंगे। आप इसको हफ्ते तक फ्रिज में रखकर यूज़ कर सकते हैं। जब भी आपको फ्रिज में से इसको निकालेंगे पहले और उसको रखेंगे पाँच सात मिनट, फिर अपने फेस पे अप्लाई करेंगे। अब हम इसको अपने फेस पर अप्लाई करते हैं। अप्लाई करने के लिए आप इस तरीके से लेंगे और ऐसे लगाएंगे पूरे फेस पे। आप इसको अपने आँखों के ऊपर यहाँ पर भी लगा सकते हैं, क्योंकि ये डार्क सर्कल को भी बहुत अच्छे से रिमूव करता है, बहुत अच्छी हेल्प करता है आपके डार्क सर्कल को रिमूव करने के लिए। अगर आपको बहुत ज़्यादा पसीना आता है, बहुत ज़्यादा स्वेट होता है आपके फेस पे, तो आप इसको तब भी यूज़ कर सकते हैं। डार्क सर्कल के लिए आप इसको लगाएं, दस से पंद्रह मिनट तक लगा के अपनी आंखों पे रखा लगा रहने दें। सिर्फ आंखों पे यूज़ करना है तो आंखों पे यूज़ कर सकते हैं, आपको पूरे फेस पे लगाना है तो पूरे फेस पे लगा सकते हैं। ये बहुत अच्छा इफेक्ट देता है, ये हंड्रेड परसेंट आपको बहुत अच्छा इफेक्ट देगा। अब हमने इसको पूरे फेस पे अप्लाई कर लिया है। अब इसको हम पंद्रह मिनट तक सूखने के लिए छोड़ देंगे। अब पंद्रह मिनट हो चुके हैं, हमारा फेस ड्राई हो चुका है। अब हम इसको ठंडे पानी से धो लेंगे। अब हमने फेस धो लिया है। इस Face Pack को आप दिन में दो बार यूज़ कर सकते हैं। इसको स्टोर करके आप फ्रिज में एक हफ्ते तक रखें और उसके बाद इसको डेली दिन में दो बार यूज़ करें। पंद्रह से बीस मिनट लगाएं और ठंडे पानी से फेस धो लें। I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। आप मुझसे कुछ जानना चाहते हैं तो हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।